मुझे जाने के बाद हम आपी खिदमत में दुबारा हासर हैं और आपके लिए बिल्कुल मारी फॉन लाइन जो हम बिल्कुल कोल दी गई हैं आप शामिल हो हम जानते हैं कि आप शामिल होना चाहते हैं क्योंकि आज जो हमने हमारा टॉपिक है यह ही ऐसा कि आप इसमें जुरूर अपनी जो राय है वो शामिल करना चाहेंगे खास तोर पर जबके पाकिस्तान सब्तर सालों का हो चुका और हालात पाकिस्तान में इस किसम के हैं कि हमें नजर जो है दोड़ाने की जुरूरत है माज सब्सक्राइब कि आपने मालमाद से में मुस्वीद किया जजाएक आला हूँ मैं आपके चैनल की तरसे से उनको मुबारक बार बार देना जाता हूँ वो 17 अगर्स को उनकी परत देवी है इसलिए उनकी मुबारक बार देना आपके तरसे से और हाँ बहुत अच्छा आए लिए और नहीं ये बात क्लीर की थी कि पकिसां का मतलब ये नहीं है कि इसमें कोई दूसरे दीन व्ल्वा ख़र दीन बे मल्दब इसमें नहीं रह सकता है बोस्वानों के लिए बार बार बिक ठगॉवर के अगुथ यह मतलब यह है क्ог廉श्वाले उैसमें महाश्रे में आ को भी जिन्दा रहना का ऐसे ही हाक है जैसा के आप को है तो ये मादर ने बड़ी वाज़र दो क्लियर की थी मैं उन्रे स्वाल करना जाना रहा है काश हुआ उसमकर वकर नहीं रहा तो इन्शाला उन्से पूछ लेगा है तब ये बिल्कुल बात वाज़र है कि पाकिस्तान का मतलब मुस्लमानों के लिए एक एलादा वतन जिसमें कोई जबरत शाद कोई दूसर नहीं है पदकी सिंदी से हमें खाल लागत अली खान साथ के बाद और कुछ ऐसे हुक्मरान मिले जिनके मैं गिला नहीं करता रौनर होता हूं कि हम आज़ते काद आदम के उस तकायल उस उस जो सोच थी हम उस पे पूरा नहीं ऊतरे हैं आला ताला पाक्सान की अफाद ुत है बहुत वहत ब्हुत विरवाने हैं बहुत शुक्रिया है क्याम पाक्स्तान की जरूर क्यों महसूस होई प्यवार इसके पहलों पर गार किया जाए तो कई पहलों ऐसे निकलते हैं लेकि सबसे पहले मैं कहूंगा कि जनाथ साथ, मुहम्मद अली जनाथ साथ की दूर अंदेशी और जीरक और उनकी जहन को और पड़ा लिखा होना और उनको दूर की नजर से देखना ये उनका कमाल था और ये मुहम्मद अली जनाथ ने ये कमाल करके दुखाया और अमली तोर पे दुखाया और साथ कदम होके दुखाया इसलिए कि उस वक्त हमारे अपने जो मुसल्मान अल्मा तक जो थे वो काईद आजम के खलाफ थे और उनने मुकाल थे खलाफ थे लेकिन इसके बावजूद काईद आजम आपने मौकब पे डटे रहे और डटे रहने की वज़ा से अल्ला ताला ने उन्हें कामिया भी वी दी और उनकी दूर अन्देशी आज में 70 साल के बाद भी पता चार रहा है कि वो कितने दूर अन्देश थे और उनने क्यों जरूरत महसूस की, पाकिस्तान की, अलैट की की जिसका आज भी आफ आज़ रहे हैं कि कश्मीर में क्या हो रहा है और कश्मीर में किया जلم हो रहे हैं, हैदराबाद में भी आपने देखा हुआ कई तफ़ा कतले आम हुआ मुआ मुआनों का आज भी महाँ पे गोईस खाने की पबंदी है आज भी महाँ पे मुसल्मानों को मारा जा रहा है तो ये सारी चीज़े काइदियादम की नजर में थी और उस वक्त काइदियादम का मकाबला उस शक्स के साथ था जो बहुत ही तेज तरार और चलाग था जिसका रामगादी था जिसने अपना सहर पूरी का इंडिया के उपर और इवन के उसने अपना सहर अंग्रेज़ों पर भी डार रखा था और जिसकी वज़ा थी अंग्रेज़ भी उसके गरवीदा थे लेकिन इसके बावजुद काइद आजम उसके सहर में नहीं आए और उसकी खुशे कलापी की में नहीं आए उन्हें अपना मौक फेड़ी रखा कि हमने अपना मुलक लेना है अपने मुलक भी रहना है एक तर ये बात हुई दूसरी भाग ये थी काइद आजम को ये पता था के हिंदू और मुसल्मान ये दो कव्म Hai ये दो कोमे एक साथ नहीं रहाए की क्योंकि इनके रहने वहने का खाने पीने पार आज़रे के अबादत का थरीका का रहा ओर रहा है और ये ही वज़ा थी कि काईदा उसने कहा था कि मैं अपना पाकिस्तान होंगा जब पाकिस्तान हलादा हुआ तो उसका असलामी जमूरिया पाकिस्तान का नाम दिया और ये वो नाम था जिर पाकस्तार डुनिया को उफच के एक नैया इसलामी मुलenter के तोर दौर पे उफक पर आया और उसने अपना नाम जो इसलामी जुम Glendy पाकस्तार् के पाकस्तार आचा ये कि ऐसे आया मुस्वाई कि ये पाकिस्तान इसलाम का किला के नाम पर कहलाना लगा और इसलाम का किला बान गया और पूरी दुनिया इसलाम के ममालग इसके इर्द गूमने लगे और लेकिन क्या हुआ कि पाकिस्तान को जब हमने अलादा किया अब देखना इस बात गया हमारी बात किस्मती ये रुई कि काइद एज्म हमारा साथ छोड़ गया वो चले गया, दुनिया से जल्दी चले गया जिसकी वजाते हम थोड़ा सा टचके में आ गया और इसके बाद फिर काइद एज्म کے बाद पर हमें कोई इसा लीडर ना मिल सका कि जो पाकस्तान को आगे लेकर चले काइद यादियादम के नजरियात की से मेला तो अलाइदा करते वकत वो लोग जिन्होंने कुर्बानिये दी जिनके खांदान लुट गया है जिनके खांदान मारे गया है वो लोग जब पाकस्तान में आए तो ये पाकस्तान उस वकत उनकी नजर में जो अहमियत रखता था वो और थी और आज जो पाकस्तान में जो हकू बैटो है, इनकी नजर में पाकिस्तान की अप्राइप। आसारी है भुडुरत शर्थाओ Not जजाएकाललाई बहुत उम्दाबाद नख्वी साथ ने की कि ये दो जो मुक्तलिफ चीज़े हैं वो फर्ख बिल्कुल वाज़े हैं कि जिन्हों ने बनाया था बलके मैं तुम यू कौँगा वो उसमें दिखाते हैं कि वो सहत का भी फर्ख दिखाते हैं बनाने वाले क कहा वीजिन क्या था और आज लूटने वालों का टरिख रिकार किया हैं वो किस तरह से अपने अबाई माल समझ के उसको जिवे तहसनायस कर रहे हैं और बनाने वाले ने अप भी है न उकरप राए बहुत अामकााद था हूखर भी बहुत मशुग है कि उन्हों कोई मेहमान थे जब वो सरकारी आफिस में बैठे थे तो उनके लिए मेहमान के लिए चाहिए पीश की गई तो उन्होंने आने वाले चपडासी को फ़रां कहा कि ये घर से पीकर क्यों नहीं आई ये कौमी खजाने में से इस मेहमान को पाइचाए जो नहीं पिलाई जाएगी आज अगर कायदे आजमियास आपको देखते तो शायद नहीं के अचाहिए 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 पर कौमी खर्चे पर कंटेनर के कंटेनर लेकर जो है वो चल रहा है मुरे प्रिस को लगाया वाई को और दिशान करेंगे हैं सलाम अलीकुम रहमतुला जी मेरे बहें गुजरासे खुशाम भी पर जजाकाल्ला जजाकाल्ला बहुत शक्रिया और देखें जो लोग उस वकद एतरास कर रहे थे खुसियत के साथ जमात इसलामी के बड़े पेट में दर्द उट रहा था और उसका उन्होंने बदला भी लिया जो अगवारिस्तान से पूरा टेरिज्म उठा कर लाए इसमें यह सब शामिल है वो उन्होंने आज भी एकसेप नहीं किया उसवकद भी एकसेप नहीं कर रहे थे उसवकद उन्होंने जो है वो पाकिस्तान को जो है वो कौफरिस्तान का नाम दिया قادِ آزم کو جو ہے وہ کافرِ آزم کا نام دیا اور بڑی مخالفت شدید مخالفت انہیں پاکستان بننے کی کی اس وقت کہ نام اسلامی رکھ کر جماعت اسلامی ہند جو ہے وہ اور آج بھی اگر ان کی لوگوں سے وہاں پر بات کی جائے تو وہ شدید مخالفت پاکستان کی کرتے ہیں اب دیکھیں آج بھی اگر ان حالات کا مواز نہ کیا جائے جو لوگ کہتے ہیں کہ دو قومی نظریہ غلط تھا تو اگر ان سے کہا جائے کہ آج گاؤ رکھشا کے نام پر کس طرح تشدد کیا رہا ہے بارہل اس پر بات کرتا ہوں اسلام علیکم ورحمت اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ اللہ علیکم السلام موسیٰ صاحب سے بساقی مارک میرے لفعہ حاضر ہو گیا ایک بات جو مجھے ایک قرض کرنی تھی وہ یہ تھی کہ قائد آزم کو جو دشواریاں پیش آئیں پاکستان بنانے میں وہ اس وقت ختم نہیں ہوئی تھی جب انہوں نے پاکستان بنایا اس وقت صرف سندھ جیسا وہ پاکستان کی مومنٹ کا تھا وہاں پہ مومنٹ ہوئی تھی پاکستان کی لیکن پنجاب میں یونیس تھے یہ محالف تھے انڈا بلو پی کے اندار ریڈ شرٹ تھے وہ اتنے محالف تھے کہ آپ کو یہ سنکر تاجب ہوگا کہ انہوں نے یہ کہا تھا بغفاد صاحب نے کہ مانگویٹن سے یہ کہا تھا کہ ہمیں آزاز رکھ کر دیا جائے انہوں کا نیئے نہیں کہہ جائے سکتا انہوں کا اچھا تو ہمیں ہندوستان کا حصہ رکھئے انہوں کا کہ یہ بھی نہیں ہوگا انہوں کا اچھا ہمیں افغانستان کا حصہ بنا دیجئے انہوں کا کہ یہ بھی نہیں ہوگا تو وہ اتنے ناراض ہوئے कि उन्होंने पूरी जिन्दगी देहलिम पो गुजा दी पाकिस्तान में नहीं हुआ अधिया पूरी जियुक्त की तो आफगानिस्तान बेटी तो इस सथी तो इन्होंने पाकिस्तान में आ रहा है। तो तो वहां के लोगों आए ये कर था किका है अब तक हम हुकुमत से पैसे लिया कर प्रम रहें। अब हम आपकी stelltे के एक पैसा भी नहीं उंगए हम आपको une solvedal है Ini पर खाइया जाया येख ग़िए। इसलिए के 16 जून, 19 जूलाई को कश्मीरों ने ये टेह कर दिया था कि वो पाक्सान खैसे बनेंगे लेकिन उन्होंने जब पाक्सान बना तो उस अख उन्होंने इस कांटर साइट जो थे उन्होंने एक जूटा ख़त भेज़ कि ये कहा कि जो महा का जो लाजा था उसमें हिंदोस्तान से इलाग किया तो और ये जूट दावर लेकिन ये बात तैह थी कि मुस्लमानों की जो लेकिन आजा नवाले तैह हो गया था मौंट बेटिक दुमाने में ये दूसरी बात है कि ये जब वो रट फिलिफ एवाट वाट वाट उख तो उसमें बड़ी बेमानी की और ऐसे इसे इजाके कि पाकिस्दान कर दब होने चाहिए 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 जों को बाहर कर दि बाहराद खायर आजब ने जो कुछ किया मौसब के साथ नहीं उसक खालाद बहुत अच्छे थे हिंदुस्तान जो था वो उसक बैफूट को बसा और इस पाकिस्दान और वेस पाकिस्दान के अंदर अच्छे तालुकात थे लेकिन बात में लोगों के गलत इनकी विरे से तहल्गात खाराख होते चले गा यहां तक के जिस पाकिस्दान लेजा हो गया और हमाब के ले रहागे यहां पर बाहुद इसमें पिस वहाला की हमान लूगों की माव की जगा मौन श्क्रिया जिए तो ये जो तो यह जो तमाम चीजे हैं जो कि हमारे बज़र्ग जो शामि यानि उनके आप भी थी नहीं है तो उनको इस तरफ तबज्ज़ करने चाहिए पढ़ना चाहिए देखना चाहिए और मैं बात कर रहा है दो कौमी नजरीय की जो लोग आज भी मुखालिफत करते हैं और पाकिस्तान का दियावा खाते हैं पाकिस्तान का दियावा उड़ते हैं पाकिस्तान के दियावा पहनते हैं पाकिस्तान की नैशनलिटी पर पूरी दुनिया में सफर करते हैं पाकिस्तान में अपनी जाहिदाते बनाते हैं जीना मरना पाकिस्तान में करते हैं मगर दो कौम नजरीय की मुखालिफत करते हैं ऐसे लोगों कुछ इनाशनलिटी जबत करके जो हैं को इंडिया में देखें कि वो गाव रक्षा के नाम पर आपे क्या जल्म कर रहे हैं जब भी मैं बात चीड़ता हूँ कावर वारे साथ बाराल शामिल हैं जी जी बिसम ल्ला है ये शो हलो जी बोलिए आप अन एर हैं आप आमेर मुखतार है मैं बोड़ रहा हूँ जी जी बिसम ल्ला फरमाईए कहां से मुखतार साथ बिसम ल्ला फरमाईए बिसम ल्ला फरमाईए बिसम ल्ला फरमाईए बिसम ल्ला फरमाईए बिसम ल्ला आप आ पाकिस्तान की हिस्ते ही, मैं से ये मेंचिन करना चाहता था, आज जो खिस्ता काईद आजम में लिया है, ये छोड़ हमारे लिए, ये इतनी बड़ी रहनी हिदा है, कि मुसल्मान उजों के खुला हुआ थे और आज पाकिस्तान में जाओ, टेके गड़ में दस दस गाड़ ग है, ये इसकी बर्कτο है, आज मुसल्मान ऐसे रहते हैं, जैसे चाही जूप रहते हैं, अज़रे की बता इन्डेजा प्यूच्तामीं, ने प्वुचता मीहना, श्रुकरी है, ठीख है, बहुत शुक्रीठा, बहुत स्थ काड़ीन को, बखतर साहुएं, तुर भादे में मु रंगी कलर का औरेंज कपड़ा डाला और वो फिर उसको कोई हाथ पुलिस ने लगाती फौज ने लगाती कि जी इसने जो है वो गाव रिक्षा के नाम पर गाव एक खाई है और उसको वो माट डालते हैं अभी इसी महीने कितने ये वाकियाद रिपोर्ट हुए कॉल हमारे सा असलाम अलीकों रह्मत अल्हाँ सारे सार तुम कह रही थी ना कैसे लोगों को वापस बेज देना चाहिए इंडिया तो मैं एक बड़ी मुझधार बात आपके सुना हूँ कि मैं एक दोपा जा रहा था लाहूर सफर पे तो मेरे साथ एक बैठे हुए थे अपने भाई थे पाकिस्तानी थे तो वो अपने नाम के साथ ना पानी पती कलाते थे अपना नाम दे के साथ पानी पती कलाते थे और वो पाकिस्तान की ना सखत मुखालसत में थे जिना ने बना किया में मुसीबत कर दी ये गर दिया वो कर दिया उसने यह बात की तो मैंने का या तुझे कि पाकस्तानी ने कहलाया बलके तुने मुम्मज दिभी पानी पत्ती कहला रहा है चुछ पाकस्तानी ने कहला हो। पाकस्तान को पुबूल करने के लिए त्यार नहीं है। आप इसकी मसाल यू दे लो कि पाकस्तान में रहते हुए साथ हजार कनाल में महल बनाया हुआ है साथ हजार कनाल में रह रह रहा है और अभी जूटा होने के बावजू सड़कों पे आया हुआ है लेकिन आपने गाउं का नाम क्या रखा है जाती उम्रा उसे पाकस्तानी नाम नहीं कोई भी रखा और जाती उम्रा रखा है क्योंकर वो इंडिया में जाती उम्रा में रहता था जाती उम्रा में रहना है अब जाती उम्रा में रहना तो भाई जाओ इंडिया में जा गरो पर यहा रहने की क्या जरोत नहीं है घाती उम्रा बनाने की क्या है। तेंक यू जी मैरवानी शुकरिया. हम भीग चले जाते हैं वहां पर बड़े खुशाल लोग पाकिस्तान में रह रहे हैं और यहां पर जो है वो एक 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 इसलामी महाल एक आजानों का होना और यह तर्म चीज़ें आजाद हैं वहां भी होती है आजान है यह वह बात नहीं है तर्म लेकि मजभी आजादी इस पर शिको जो है वो अजादारी के जलू सुना हम क्यों नहीं आए मगर जब से ही जावलख ने और जमात इसलामी ने जहर भोया तो अब वो इस चीज़ पर फखर करते तो च्छावव नहीं हैं यह कौला को शामिल करेंगे असलाम आलेकुम रहमत ल्लाह वालेकम असलाम जि जादे के और ऊसलाम आलेकों असलाम दूकिज़ विश्क daricity के जिस चांअगे से कॉल सिरुदी को जाएंगे यह पर वाली अधियếu है सी आप के जाद मीखेंगेTechflanzen च्छोड़री से ब्रेक भला जाएंगे उबहुत मुक्सित ऐर इकинки पर जायेंगे के अशालाह हम वापस आ कर दो